हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आप पढ़ेंगे four types of decision making styles. तो बेसिकली जो फोर टाइप्स होते हैं वो ये है। फर्स्ट है Analytical स्किल, सेकंड है Conceptual, थर्ड है डायरेक्टिव और फोर्थ है बिहेवियरल। अब हम देखते हैं पहले कि Decision Making स्टाइल क्या होता है और इन सभी को डिटेल में पढ़ते हैं। फर्स्ट है कि Decision Making स्टाइल जो कि बेस्ड होती है किसी कैरेक्टर्स पे, या तो टास्क या सोशल फोकस होगा उनका, कितना वो टॉलरेंस कर सकते हैं एम्बिग्यूटी को, कौन सी स्टाइल जो हाई टॉलरेंस के साथ है जो जो कि वर्क एम्बिग्यूटी को टॉलरेट कर सकती है, कौन से अननोन वेरिएबल्स है जिसके कि कंक्लूजन्स पे आना है, और जो लो टॉलरेंस एम्बिग्यूटी वाले लोग होते हैं जो कि जो चाहते हैं कि क्लियर पॉसिबिलिटी हो और जो भी डिसीजंस ले वो क्लियर हो। तो Decision Making स्टाइल वेरी करता रहता है सोशल और टास्क ड्राइवन फोकस के अकॉर्डिंग, और ये कंसिडर करता है कि कैसा बिहेवियर इन्वॉल्व होगा आउटकम के लिए। वहीं टास्क ड्राइवन बेस्ड करता है कि हम गोल्स को कैसे अचीव करेंगे। सोशल में हम बिहेवियर के आउटकम को देखते हैं, वहीं टास्क में हम गोल्स के आउटकम को देखते हैं। तो इन सभी को हम डिटेल में देखते हैं। Four styles of decision making में, जिसमें कि फर्स्ट है Analytical, सेकंड है Conceptual, थर्ड है डायरेक्टिव, फोर्थ है बिहेवियरल। इन सभी को डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट है Analytical. Analytical में डिसीजन मेकर केयरफुली एनालाइज करता है डेटा को कि सॉल्यूशन पे आ सके। वो केयरफुली अडॉप्ट करता है चीज़ों को और वो अपना टाइम इन्वेस्ट करता है कि इन्फॉर्मेशन को गेन कर सके और कंक्लूजन पे आ सके। तो ये डिसीजन मेकर टास्क ओरिएंटेड होता है और इसमें हाई टॉलरेंस ऑफ एम्बिग्यूटी रहती है कि जो भी चीज़ें अनसर्टेन है उसको ये टॉलरेट कर लेता है। तो Analytical डिसीजन मेकर ये टाइम लेता है, ये सारे डेटा को देख सके, एविडेंस को देख सके और कंक्लूजन पे आ सके और फिर डिसीजंस लेता है। तो ये सारी चीज़ों को डिटेल में देखता है और फिर बिलीव करता है कि कौन सा बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन होगा और उसको लेता है। अब इसका एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल कि एक स्पोर्ट्स कंपनी की मार्केटिंग टीम है जिसको कि ब्रॉडकास्टिंग करनी है, और तो वो आइडेंटिफाई करेगी कि कौन से सोर्सेस के थ्रू वो बहुत ज़्यादा ऑडियंस तक रीच कर सकती है, उनके कौन सा करेंट एड कैंपेन ज़्यादा लोगों तक पहुंच रहा है। तो मार्केटिंग मैनेजर्स सभी लीडर्स से रिपोर्ट सबमिट करने को बोलते हैं सारे कैंपेन्स की, जितने भी डिफरेंट डेमोग्राफिक ऑडियंस के अकॉर्डिंग चलाए गए थे।
जितनी भी रीच होती है उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग तो वो लीड करती है कि कौन सी टीम का एड कैंपेन ज़्यादा चल रहा है, किसमें हम ज़्यादा लोगों तक पहुँच पा रहे हैं। फिर उस मीटिंग के बाद मार्केटिंग मैनेजर डिसाइड करता है कि उसको कहाँ पे और एडवर्टीज़मेंट के लिए स्पेस खरीदनी है, कौन से सोशल मीडिया वेबसाइट पे नेक्स्ट थर्टी डेज़ के लिए। तो ये होता है Analytical स्टाइल, जिसमें कि आपने पूरे रिपोर्ट के डेटा को एनालिसिस किया, फिर डिसाइड किया कि आपको कौन सी प्लेस पे एडवर्टीज़मेंट चलाना है। हम Facebook देख सकते हैं, Instagram देख सकते हैं, YouTube देख सकते हैं। तो हमने देखा कि हमारा एडवर्टीज़मेंट कहाँ पे चलने पे ज़्यादा लोगों तक पहुँच रहा है, हम उस प्लेटफॉर्म को चूज़ करके वहाँ एड रन करेंगे। नेक्स्ट सेकेंड है Conceptual. जो भी डिसीजन मेकर होता है इसमें Conceptual स्टाइल में थिंकर जो होता है वो रिस्क लेने के लिए रेडी होता है। वो इवेल्यूएट करता है क्या डिफरेंट ऑप्शन है, उनकी क्या पॉसिबिलिटी है, वो हाई अनसर्टेनिटी को भी ये टॉलरेट कर लेते हैं कि जिसके बारे में उसको नहीं पता कि क्या होने वाला है। ये लोग सोशल ओरिएंटेड होते हैं और ये टाइम लेते हैं कि कोई से भी बड़े आइडिया को या क्रिएटिव सॉल्यूशंस को इनको परफॉर्म करना होता है। Conceptual डिसीजन मेकर हमेशा फॉरवर्ड लुकिंग होते हैं कि उनके डिसीजन से क्या होगा उसके बारे में सोचते हैं और फिर कंक्लूजन्स पे आते हैं विजुअलाइज करके कि उनके पास क्या डिफरेंट अपॉर्चुनिटी है और उसके क्या आउटकम है फ्यूचर से रिलेटेड। फिर ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं कि लॉन्ग टर्म डिसीजंस को ले सकें। अब इसका एग्जाम्पल, फॉर एग्जांपल कि जो का एक स्टार्टअप है रिटेल कंपनी का, वो परफॉर्म कर रहा है बहुत अच्छे से उसके फर्स्ट ईयर में, तो वो सोचता है कि उसी का वो अब एक नया स्टोर ओपन करवाए नेशन में ताकि नेक्स्ट फाइव ईयर में उसकी ग्रोथ हो सके। तो वो न्यू शॉपिंग के प्लेटफॉर्म डेवलप करता है, कंस्ट्रक्ट करता है बिग सिटीज़ में और उनको ओपन करता है नए स्टोर्स की नई ब्रांचेस, नई साइट्स। तो ये एक बहुत रिस्की डिसीजन है, पर जो कॉन्फिडेंट होता है कि वो सक्सेस होगा और उसको पता है कि उसकी टीम उसको लॉन्च करने में उसकी हेल्प करेगी ब्रांड को नेशनली डेवलप होने में। तो एक लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट को सोचते हुए फॉरवर्ड लुकिंग के साथ उसने ये डिसीज़न लिया है और इसमें बहुत रिस्क होती है, अगर वो सारी ब्रांचेस ना चली तो वो बहुत लॉस में भी जा सकता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है डायरेक्टिव। तो Directive Decision Making के स्टाइल ये बहुत क्विक होता है और डिसीजन मेकर किसी भी सॉल्यूशन पे थिंकिंग के अकॉर्डिंग आ सकता है। ये डिसीजन लो टॉलरेंस वाले होते हैं और इसमें अनक्लियर एम्बिगस आइडियाज़ रहते हैं। इसमें आपका फोकस होता है टास्क पे, आप खुद के नॉलेज को यूज़ करके, जजमेंट को यूज़ करके और किसी कंक्लूजन्स पे आते हैं, आप खुद के इंडिविजुअल के इनपुट्स में से सिलेक्ट करके।
ये डिसीजन मेकर वर्बल कम्युनिकेशन वाले होते हैं। ये बहुत रेशनल और लॉजिकल Decision Making करते हैं और ये ऑर्गेनाइजेशन में जब भी फास्ट डिसीज़न लेने की नीड होती है तब इस Decision Making स्टाइल को यूज़ किया जाता है ताकि कोई भी डिसीजन मेकर इफेक्टिवली चूज़ कर सके। और ये स्टाइल वैल्यूबल होती है जब भी आपके पास शॉर्ट टर्म में कोई भी डिसीजंस लेना होता है तो आपको जब उस टाइम पे जो भी माइंड में आता है वो डिसीजंस ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल, जब भी कोई एम्प्लॉयज़ इस कंपनी में 90 डेज़ का ट्रायल पीरियड कंप्लीट कर लेगा उसके बाद उसको फंड मिलेगा। जो भी करंट एम्प्लॉयज़ है तो कंपनी डिसाइड करती है कि उनके फ़ंड को एम्प्लॉयज़ के फ़ंड से कैसे मैच किया जाए। तो वो अट्रैक्ट करती है टैलेंटेड टीम को और फिर सीईओ देखते हैं कि बजट का प्रोजेक्शन कितना है, वो प्रिपेयर करता है और कैसे उस फंड को अलोकेट करना है। तो उसके लिए वो करते हैं कि एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करे, तो वो डिसाइड करते हैं कि जो लोग एम्प्लॉयज़ कंट्रीब्यूट करेंगे कंपनीज उनके लिए 4% फंड और एक्स्ट्रा देगी। तो ये उसको तब भी कुछ प्रोजेक्ट आया उसके लिए फंड की ज़रूरत थी, उसके अकॉर्डिंग उसने ये डिसाइड किया। नेक्स्ट, नेक्स्ट है बिहेवियरल, बिहेवियरल स्टाइल है जो भी Decision Making फोकस करता है कि क्या रिलेशनशिप होंगे टास्क से रिलेटेड, इवेल्युएट करता है उनकी फीलिंग्स को दूसरों के लिए। ये एक Decision Making प्रोसेस होती है। डिसीजन मेकर इसमें लो टॉलरेंस ऑफ एम्बिगिटी, इसमें अनसर्टेनिटी बहुत कम होती है और यहाँ पे सोशल फोकस होता है कि हम सॉल्यूशन को इवेल्युएट करें। यहाँ पे डिसीजन मेकर को जो भी इंफॉर्मेशन मिलती है वो अदर लोग गाइड करते हैं उसको कि क्या चूज़ करना है। और ये टीम बेस्ड होता है और डिसीजंस जो होते हैं वो देखते हैं कि दूसरे लोगों को ये डिसीजंस कैसे अफेक्ट करेंगे और उन्हीं की दूसरे सभी लोगों की चॉइस के अकॉर्डिंग ये डिसीजंस लिए जाते हैं। बेसिकली इस वर्ड से समझ में आ रहा है कि इस पर हम बिहेवियर पे फोकस करते हैं। फॉर एग्जांपल कि एक एचआर मैनेजर है, वो डिसाइड करता है कि किस वीक में एम्प्लॉयज़ को बोनस मिलना चाहिए और वेकेशन, तो इसके लिए वो एम्प्लॉयज़ को ईमेल के थ्रू सर्वे करता है कि कौन सी तीन पॉसिबल डेट्स है जिस पे कि वो वेकेशन या बोनस लेना चाहते हैं। फिर उस सर्वे के रिस्पॉन्स के अकॉर्डिंग वो अपने कोवर्कर्स से पूछता है, फिर वो सारे कोवर्कर्स की मेजोरिटी देखता है, फिर सारे एम्प्लॉयज़ को देखता है कि वो उस डेट से सेटिस्फाइड है या नहीं है। फिर एट द एंड वो नोटिफाई करता है मैनेजमेंट और एम्प्लॉयज़ को कि किस दिन बोनस मिलेगा और कब वेकेशन का टाइम होगा। तो ये था बिहेवियरल स्टाइल। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और Decision Making की आप Playlist देख सकते हैं कि बेसिक Decision Making क्या होता है, उसके characteristics, features, process, techniques, errors Types of decision making. तो इस वीडियो में आपने पढ़ी four decision making style. First analytical, जिसमें कि आप डेटा एनालिसिस एविडेंस के थ्रू डिसीजंस लेते हैं। वहीं सेकंड Conceptual, कि आप खुद की थिंकिंग और forward looking long term based decision लेते हैं। नेक्स्ट है डायरेक्टिव स्टाइल, जो कि आपको क्विक और फास्ट लेने पड़ते हैं, आप खुद की पे ही बेस्ड जो भी डिसीजंस जो कि शॉर्ट टर्म होते हैं। लास्ट है बिहेवियरल, जो कि आप टीम से पूछ के और टीम के लिए डिसीजंस लेते हैं। Thank you.